नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सबसे ईमानदार पार्टी के सबसे ईमानदार नेता Arvind kejriwal के पोल खोलने की। बात करेंगे सत्येंद्र जैन के ईमानदारी की और फिर से जो ईडी के छापे पड़े हैं उससे Aam aadmi party कैसे बेनकाब हुई है उसकी। बात करेंगे मनीष सिसोदिया की अगली बारी की और Arvind kejriwal के बेनकाब होने की। शुरुआत करते हैं सत्येंद्र जैन से। सत्येंद्र जैन को जब ईडी ने अपने कस्टडी में लिया तो Arvind kejriwal उछल उछल कर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। वो बदले की राजनीति की बात कर रहे थे और साथ ही ये बात भी कर रहे थे कि सत्येंद्र जैन सबसे ईमानदार और देशभक्त नेता हैं, कट्टर देशभक्त नेता हैं। ऐसी बातें Arvind kejriwal अपनी जुबान से बोल रहे थे और बार-बार वो रिपीट करते रहे हैं कि सत्येंद्र जैन के खिलाफ ईडी को कोई सबूत नहीं मिलने वाला है और भारतीय जनता पार्टी इस बात से डरी हुई है कि सत्येंद्र जैन को हिमाचल प्रदेश का प्रभारी बनाया गया है, हिमाचल प्रदेश में चुनाव होने वाला है, गुजरात में विधानसभा का चुनाव होने वाला है और Aam aadmi party अपनी कट्टर ईमानदारी के लिए जानी जाती है, जिसके कारण भारतीय जनता पार्टी परेशान है और केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है। लेकिन इसके बाद धीरे-धीरे Aam aadmi party, Arvind kejriwal और सत्येंद्र जैन, इस सब के पोल खुलने लगे। किस तरीके से सत्येंद्र जैन को कस्टडी में लिया गया और उसकी वजह क्या थी, अब सामने आई है। क्योंकि पहले तो जो मामला था वो करीब करीब 6-7 साल पहले का था। सीबीआई ने मामला दर्ज किया था और उसकी जांच हो रही थी। हवाला कारोबार जो सत्येंद्र जैन का था उसमें कई सबूत मिले थे, जिसमें मनी लॉन्ड्रिंग का मामला भी था और हवाला के जरिए पैसा इधर से उधर करने का भी था, शेल कंपनियों के जरिए पैसे की गड़बड़ी की भी थी और Aam aadmi party से उनके जुड़ने और Aam aadmi party को फंडिंग करने का भी मामला चल रहा था। और इसमें जो एंट्री हुई वो एंट्री हुई ईडी की और उसके बाद सत्येंद्र जैन को कस्टडी में ली गई। पूछताछ के बाद जब सत्येंद्र जैन को कस्टडी में लिया गया तो उस समय Aam aadmi party बौखला गई, परेशानियां बढ़ी और अब जो कस्टडी में लेने का कारण है, असली वजह है, वो सामने आने लगा, क्योंकि ईडी ने फिर से सत्येंद्र जैन के ठिकानों पे छापेमारी की, सत्येंद्र जैन के आवास पे छापेमारी की और उनके कुछ नजदीकी सहयोगियों के घरों पे रेड डाले गए। इसमें से जो मिले हैं वो चौंकाने वाले सबूत हैं, जिससे Arvind kejriwal की भी पोल खुल रही है, सत्येंद्र जैन की भी और Aam aadmi party की भी, क्योंकि जो सत्येंद्र जैन और उनके सहयोगियों के यहां से छापेमारी में मिली है वो है दो करोड़ बयासी लाख रुपए कैश में। इसके अलावा 133 सोने के सिक्के मिले हैं। ईडी की टीम ने छापेमारी के वो सारे फोटो भी पब्लिक डोमेन में रखे हैं ताकि Aam aadmi party और Arvind kejriwal ये दोनों बार-बार ये ना कह सकें कि ईडी ने फर्जीवाड़ा किया है। पहले से ही सोने का सिक्का और पैसा लेके गई थी और ईडी की टीम ने वहां पर प्लांट कर दिया, क्योंकि Arvind kejriwal के ऊपर भरोसा नहीं होता, कोई भी भरोसा नहीं कर सकता कि Arvind kejriwal क्या कहेंगे, क्योंकि वो मीडिया में चर्चा में रहने के लिए वो कोई भी किसी भी हद तक जा सकते हैं। और पहले भी जब कुछ कारणों से Arvind kejriwal के घर के भी सर्च किया गया था, उनके यहाँ भी, उनके दफ्तर में भी छापेमारी की गई थी और उस समय जो सबूत मिले, प्रमाण मिले, उसके बारे में भी Arvind kejriwal ने ऐसी ही बातें की थी और यहां तक कहना शुरू कर दिया कि पीएम मोदी ने साबित कर दिया कि Arvind kejriwal सबसे ईमानदार नेता हैं, क्योंकि उन्होंने छापेमारी करवाई और उनके यहां से कोई पुख्ता सबूत नहीं मिला। लेकिन अब सबूत भी सामने है, गवाह भी सामने है और सत्येंद्र जैन कस्टडी में है। अब ये तो लगभग तय माना जा रहा है कि जो 9 जून तक कस्टडी मिली हुई थी ईडी की, वो सत्येंद्र जैन अभी जेल से बाहर नहीं आएंगे। जिस तरीके से महाराष्ट्र में नवाब मलिक और अनिल देशमुख जेल के अंदर सड़ रहे हैं, उनके खिलाफ सबूत मिल रहे हैं और वो राज धीरे-धीरे सामने आ रहे हैं, उगल रहे हैं, इसलिए उनकी कस्टडी भी बढ़ रही है और उन्हें बेल भी नहीं दिया जा रहा है। ठीक उसी तरह सत्येंद्र जैन का भी अब निकलना लगभग मुश्किल दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि जो 2-3 दिन तक कस्टडी में उनसे पूछताछ की गई, उसके लिए सत्येंद्र जैन छटपटाते रहे। उन्होंने कोर्ट में याचिका दायर की कि उन्हें वकील के सामने उनसे पूछताछ की जाए, लेकिन बाद में उनकी ये फरियाद खारिज कर दी गई और उसके बाद ईडी की टीम ने कहा कि हम जो भी पूछताछ करते हैं वो उसकी रिकॉर्डिंग करते हैं और रिकॉर्डिंग वकील के सामने भी होता है। अगर किसी वकील को देखना हो, उसके बारे में जानकारी लेनी हो तो वो रिकॉर्डिंग ले सकता है। इसके लिए पूछताछ के दौरान वकील की जरूरत नहीं होती है। और धीरे-धीरे जो कस्टडी में लिए जाने के मेन वजह थी वो सामने आने लगी और Arvind kejriwal बेनकाब भी होते गए, क्योंकि 4 दिन के बाद सत्येंद्र जैन ने कुछ ऐसे राज उगले जिससे ईडी को आगे की कार्रवाई का आधार मिला और फिर ईडी के ने टीम बनाई और फिर से उन जगहों पर रेड किया जहां-जहां सत्येंद्र जैन ने बताया था कि उनके नजदीकी लोग उनके पैसे को रखे हुए हैं और ऐसे जो साजिश के तहत एक कॉन्स्पिरेसी करके पूरे पैसे का लेन देन इधर से उधर किया जाता है। इसके बाद ईडी ने छापेमारी की और 2.82 करोड़ रुपया कैश में बरामद किया। 133 सोने के सिक्के मिले। अभी भी सत्येंद्र जैन के पूरा खजाना मिलना बाकी है और ईडी यही बात कोर्ट में कहने वाली है कि सत्येंद्र जैन से अभी कई और राज उगलवाने हैं, जिसके लिए धीरे-धीरे स्थितियां बनेगी और अभी सत्येंद्र जैन की और ज्यादा दिनों की कस्टडी चाहिए। कोर्ट फिर इस बात से इनकार नहीं कर पाएगा, क्योंकि पहले भी जो 9 जून तक कस्टडी दी गई है उसके सबूत अब सामने आ रहे हैं। जब इतने दिनों के अंदर ही सत्येंद्र जैन ने अपने खजाने के राज बताए हैं तो उसके बाद धीरे-धीरे वो टूटेंगे और अपने राजदारों के बारे में भी बताएंगे। ये भी बताएंगे कि Arvind kejriwal उन्हें सेफ क्यों करना चाहते हैं, क्योंकि कहीं न कहीं ये बात तो सामने आनी है कि सत्येंद्र जैन Aam aadmi party के लिए, Arvind kejriwal के लिए पैसा इकट्ठा करते थे और अपने इसी काली कमाई से Aam aadmi party को भी और Arvind kejriwal को भी फंडिंग कर रहे हैं। ये आरोप पहले भी लग चुका है। Arvind kejriwal के ऊपर कपिल शर्मा ने ये आरोप लगाया था, लेकिन सबूत नहीं मिलने के कारण कपिल शर्मा को माफी मांगनी पड़ी थी, क्योंकि इससे पहले भी कपिल मिश्रा ने ये आरोप लगाया था कि Arvind kejriwal और सत्येंद्र जैन के बीच एक साठगांठ है और इस साठगांठ के तहत सत्येंद्र जैन ने Arvind kejriwal के घर जाकर 2 करोड़ रुपए उन्हें दिए हैं कैश में, लेकिन कपिल मिश्रा के उन आरोपों के सबूत नहीं मिल पाए। इसके कारण कपिल मिश्रा को माफी मांगनी पड़ी और ये स्थितियां बदली। और अब जब सत्येंद्र जैन ईडी के हिरासत में हैं तो उस सवाल का भी जवाब देना पड़ेगा कि आपने Arvind kejriwal को कितना पैसा दिया, Aam aadmi party को कितना पैसा दिया, क्योंकि Aam aadmi party जब पटल पर आई थी तो उस समय भी Aam aadmi party के ऊपर ऐसे आरोप लगे थे कि वो शेल कंपनियों के माध्यम से जो पैसे ब्लैक मनी के होते हैं उससे फंडिंग करवाई जा रही है, और उसमें भी सत्येंद्र जैन का नाम आया था, क्योंकि सत्येंद्र जैन के ऊपर सबसे बड़ा आरोप हवाला कारोबार का है, मनी लॉन्ड्रिंग का है। और इसलिए अब सत्येंद्र जैन Arvind kejriwal के भी राज खोलेंगे, मनीष सिसोदिया के भी राज खोलेंगे। मनीष सिसोदिया ऐसे भी एक बड़े घोटाले में फंसने वाले हैं जो करीब 2000 करोड़ का घोटाला है। उनके ऊपर भी आरोप है कि जो बिल्डिंग बनाई गई थी स्कूलों की, जो कमरे बनाए गए थे, उसमें इन लोगों ने घपलेबाजी की है। इन लोगों ने 25,000 के सामान को 5 लाख बताया है और 5 लाख में जो कमरे बनाए जा सकते थे स्कूल के, उसकी कीमत 25 लाख बताई है। इस तरह से जो दिल्ली के स्कूल में बड़ा घोटाला हुआ है उसका आरोप भी लग गया है और एसीबी उसकी जांच भी कर रही है। और जो भारतीय जनता पार्टी के दो नेताओं ने आरोप लगाया था उनसे एसीबी ने दस्तावेज भी मांगे हैं और सबूत भी मांगे हैं। इसलिए Arvind kejriwal पहले से ही दावा करने लगे थे कि मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार किया जाएगा और ये राजनीतिक बदले की भावना के तहत होगी। इसलिए अब मनीष सिसोदिया की भी बारी है और केजरीवाल भी सत्येंद्र जैन के साथ फंसने वाले हैं। तो Aam aadmi party की पूरी टीम जो ईमानदार कहती है अपने आप को, Arvind kejriwal जो हर मंच पर अपनी ईमानदारी का गुणगान करते हैं, वो भ्रष्टाचार के दलदल में इतने बुरी तरह से फंस गए हैं कि अब निकलना मुश्किल हो गया है। और आगे के चुनावों की बात तो छोड़ दीजिए, अब दिल्ली के लोग भी Arvind kejriwal की उस सच्चाई को जानने लगे हैं, क्योंकि सत्येंद्र जैन के खिलाफ जो सबूत मिल रहे हैं, छापेमारी हो रही है और करोड़ों रुपया जो अभी कैश में मिले, सोना मिला, उससे सब कुछ पानी की तरह साफ हो गया है और पता लगने लगा है कि Arvind kejriwal की पार्टी और Arvind kejriwal के सहयोगी कितने भ्रष्ट हैं। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।